तो बच्चों रिजल्ट को लेकर के अगर कोई भी प्रेशर है, टेंशन है तो एकदम छोड़ दो, क्योंकि Copy Checking को लेकर के बहुत बड़ा Good News सामने निकल करके आ रहा है। सुन करके खुशी से उछल पड़ोगे, इसकी गारंटी मेरी है। मेरे पीछे तुम देख सकते हो ये भी एक बहुत बड़ा Good News आया है, इसलिए मैं ये वीडियो तुरंत बना रहा हूं तुम लोगों के लिए। तुम्हारे मार्क्स किसी भी हालत में ना कम हो, ऐसा सीबीएसई ने इंस्ट्रक्शन दे दिया है हम लोगों को, यानी कि कॉपी इवैल्यूएटर्स को, यानी कि कॉपी चेकर्स को। पांच बड़े बदलाव किए गए हैं Copy Checking को लेकर के, बहुत सेफ्टी से सीबीएसई इस बार फूक फूक के कदम रख रही है, जिसमें से तीन बड़े Good News मैं तुमको अभी बताऊंगा, दो विद प्रूफ मैं बताऊंगा बाद में, ठीक है। लेकिन देख सकते हो Copy Checking को लेकर के बहुत बड़ा Good News है। तो भाई इस जगह एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, यहीं पर वीडियो को दबा के लाइक करो और साथ ही साथ में SHARE कर दो, लिख देना कमेंट में हैशटैग सिर्फ पढ़ाई, धूम मचा देंगे सर, ठीक है। तो भाई अभी बड़ा Good News वो क्या है, सीबीएसई ने क्या कह दिया है, चलो मैं तुम लोगों को दिखाता हूं जल्दी से। ये देखो एक बहुत बड़ा Good News है जो सीबीएसई की तरफ से निकल करके आ रहा है, ठीक है। यहां पे क्या कहा गया है सीबीएसई की तरफ से कि किसी भी हालत में कम मार्क्स नहीं मिलेंगे। उत्तर पुस्तिका में चेकिंग में सीबीएसई ने कर दिया है पांच बड़े बदलाव। अब वो पांच बड़े बदलाव कौन-कौन से हैं ये तुम्हारे लिए जानना बहुत जरूरी है, ठीक है। जल्दी से देखो वो पांच बड़े बदलाव कौन-कौन से हैं, मैं तुम लोगों को समझा देता हूं, ठीक है। चलो अब जल्दी से समझते हैं वो पांच बड़े बदलाव कौन-कौन से हैं। भाई बहुत बड़ा Good News है, ठीक है, ऑब्वियस सी बात है तुम लोग टेंशन फ्री भी हो जाओगे। तो एक स्ट्रिक्ट एक्शन लिया है सीबीएसई ने कि स्ट्रिक्ट एक्शन दिया है कि किसी भी हालत में किसी स्टूडेंट को फेल कैटेगरी में ना भेजा जाए, यानी कि एसेंशियल रिपीट जो बोलते हैं ना, हाँ, वो नहीं भेजा जाए। देखो भाई फेल वर्ड तो हटा दिया गया है, लेकिन एसेंशियल रिपीट बोलो या फेल बोलो, बात तो एक ही है, है ना, सिर्फ बोलने का लहजा बदल गया। तो सीबीएसई का ये फैसला है भाई, सीबीएसई ने सभी कॉपी चेकर्स को, इवैल्यूएटर्स को ये इंस्ट्रक्शन दिया है कि आप हर संभव कोशिश कीजिए हर एक स्टूडेंट को पास करने का, ठीक है, चाहे कुछ भी कंडीशन हो, अगर कहीं से भी मार्क्स देने का पॉसिबिलिटी बनता है तो जरूर दिया जाए। स्ट्रिक्ट एक्शन है, एक्शन लिया गया है कि not to fail any student, ठीक है। और एक दूसरा बहुत बड़ा आदेश आया है, उसको भी जल्दी से देखो कि टू गिव एवरी स्टूडेंट तीन चीजें देने के लिए की गई हैं, कही गई हैं कि भाई ये कहीं से मिस ना हो जाए, इसलिए एक सेपरेट ही एक बात आ गया, आदेश आ गया कि पहला स्टेप मार्क्स दिए जाएं। मैं पहले भी ये चीज बता चुका हूं, लेकिन क्योंकि ये बड़ा पांच बदलाव आया है इसलिए मैं तुमको मेंशन कर दे रहा हूं कि स्टेप मार्किंग दिया जा रहा है, क्वेश्चन अटेम्प्ट के मार्क्स दिए जा रहे हैं और सेपरेट मार्क्स दिया जा रहा है ऑन पेपर प्रेजेंटेशन। और याद करो यार, ये पेपर जब तुम लोगों का शुरू हुआ था ना, तो शुरू में ही मैंने तुम लोगों को कहा था कि यार पेपर प्रेजेंटेशन में फोकस रखना, इस बार पेपर प्रेजेंटेशन खेल करेगा। और देखो अब वही हुआ कि पेपर प्रेजेंटेशन को अगर तुमने कॉपी को अच्छे से समझाया है, कोई क्वेश्चन के सामने कोई फिगर कर दिया है, फिगर में लेबलिंग कर दिया है, कोई डायग्राम यूज कर दिया है, डेटा यूज कर दिया है, तो मतलब समझ लो तुम तो छा गए, ठीक है। क्वेश्चन, दो क्वेश्चंस के बीच में गैप रखा है, जो मेन कीवर्ड्स हैं उसको अंडरलाइन किया है, तो समझो तुम्हारे मार्क्स हैं यार, वारे न्यारे हैं तुम्हारे, क्यों टेंशन ले रहे हो, ठीक है। और एक बहुत अच्छा, ये मुझे बहुत अच्छा लगा सीबीएसई का स्टेप कि भाई अगर तुमको, अगर कोई ऐसा स्टूडेंट जो अगर फेल कैटेगरी में जा रहा है, मतलब फेल हो रहा है, उसके मार्क्स कम हो जा रहे हैं, तो दोबारा से कॉपी चेकर को ये इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि भाई आप जो है वो कॉपी को दोबारा से क्रॉस चेक कीजिए और पॉसिबिलिटी खोजिए ऑफ मेकिंग पास, मतलब स्टूडेंट को पास करने के लिए हर संभव कोशिश की जाए जहां से भी हम पास कर सकें। इससे बड़ा चीज और क्या होगा, अब आप ही लोग सोच करके बताओ कि सीबीएसई की तरफ से ये जो पांच बड़े बदलाव, मैंने जैसा कहा दो बड़े बदलाव जो है वो मैं बाद में बात करूंगा, पहले मेरा उसके लिए उसके रिगार्डिंग मेरे पास में जो डॉक्यूमेंट्स हैं वो आ लेने दो, उसको मैं विद प्रूफ दिखाऊंगा तो बात ही कुछ और होगा, ठीक है। अच्छा, यहां पे देखो डॉक्टर संयम भारद्वाज का एक स्टेटमेंट भी था, उस स्टेटमेंट को भी हम लोग जल्दी से देख लेते हैं, ठीक है। ये स्टेटमेंट क्या है जल्दी से देखो, ये देखो यहां पे क्या कहा जा रहा है कि डॉक्टर संयम भारद्वाज जो है उन्होंने कहा है कि मूल्यांकन में गड़बड़ी होने के कारण रिजल्ट खराब होता है। पिछले दो तीन सालों से ऐसे कई मामले सामने आए हैं जब स्टूडेंट्स को मार्क्स कम मिले हैं, ठीक है। तो इसका जो मेन रीजन, थोड़ा सा रुक जाओ, इसका मेन रीजन जो है वो ये है कि सही तरीके से कॉपी का चेक नहीं होना। तो इसी वजह से इसको सही ढंग से और कॉपी चेकर्स को इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि भाई सही ढंग से कॉपी चेक करो, और साथ ही साथ में कॉपी चेक करने वाले, बहुत ध्यान से देखना, कॉपी चेक करने वाले टीचर को हर उत्तर के सामने में तीन बार साइन करने का इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है। मतलब समझ सकते हो सीबीएसई इस बार कितना फूक फूक के कदम रख रही है। आप लोग खुद सोचो कि सीबीएसई पूरे अलर्ट मोड पर ऑन है और हम भी ऑन है यार। तो इस वजह से देखो हम लोग भी अब ऑन हो चुके हैं, किसी भी हालत में हम लोग की भी पूरी कोशिश है। वैसे तुम लोगों का बहुत ज़्यादा प्यार मिल रहा है तुम्हारे अपने इस चैनल को, जिसको मैंने नाम दिया है यार Vishal Kumar Jaiswal क्लास 11, तुम्ही लोगों का दिया हुआ नाम है। हैशटैग सिर्फ पढ़ाई हमारा मोटो है। अभी मैं तुमको कुछ इंस्ट्रक्शन जरूर दे रहा हूँ, लेकिन मैं टॉपिक्स चुन रहा हूँ जहां पे तुम लोगों ने कुछ चीज़ें डिमांड्स की हैं, जैसे कि स्ट्रीम सिलेक्शन कैसे किया जाए, इलेवंथ क्लास में क्या नर्वसनेस आता है, टेंथ और ट्वेल्थ से कितना डिफर होता है इलेवंथ क्लास। तो तुम्हारे मन में भी अगर कोई क्वेरी है ना तो कमेंट में लिख देना कि कैसे Videos चाहिए, और चैनल को जरूर से जरूर Subscribe करके रखो, क्योंकि Subscribe करके रखोगे, बेल आइकन प्रेस करोगे, ऑल नोटिफिकेशन ऑन करोगे, तभी तो पता चलेगा कि कब वीडियो आया, ठीक है। सो आई होप कि तुम लोग टेंशन फ्री हो गए होगे, और टेंशन फ्री हो गए हो तो प्लीज यार लाइक करो, लाइक नहीं करते हो कंजूसी करते हो, कमेंट नहीं करते हो कंजूसी करते हो, शेयर क्यों नहीं करते हो, शेयर कर दो। अभी के लिए बस इतना, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।